हेलो दोस्तों, हम्म, कुछ छोटी मोटी प्रॉब्लम्स आती रहती है हमारे पास। हालांकि कई बार एक ही प्रॉब्लम रिपीट होती है, लेकिन हर एक ही फ़ाइल को चेक करना ज़रूरी होता है, क्योंकि कई बार हो सकता है कि कुछ अलग रीज़न से सेम प्रॉब्लम आती हो। तो सबसे पहली हमारे पास एक इंटीरियर की फ़ाइल है, इसे ओपन ओपन कर लेते हैं। इनकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि फ़ाइल में कोई लाइट नहीं है, लेकिन वो फिर भी ओवर एक्सपोज हो रही है, ब्राइटनेस बहुत ज़्यादा आ रही है। ठीक है, तो यहाँ सबसे पहले अगर आप किसी और की फ़ाइल को अपने सिस्टम में ओपन करते हैं तो ये जो गामा और एल यू टी सेटिंग्स हैं, इससे रिलेटेड आपको एक इन्फॉर्मेशन देता है, जिसमें ये कहता है कि ये मिसमैच हो रहा है या मैच हो रहा है। अभी बेसिकली फ़ाइल में अगर हम देखें तो फ़ाइल के अंदर गामा और एल यू टी सेटिंग्स इन्होंने ऑफ़ कर रखी है, डिसेबल है। ठीक है, और हमारे सिस्टम पर जिस पर हम काम कर रहे हैं, मतलब मेरा ये सिस्टम, इसमें ये गामा सेटिंग अनेबल है। अब सेलेक्ट हमें ये करना है कि हमें या तो फाइल की गामा यूज़ करनी है या फिर हमें हमारे सिस्टम की गामा यूज़ करनी है। अगर मैं अपने सिस्टम की गामा यूज़ कर लूँगा तो जो उनके सिस्टम पर आउटपुट आ रहा है वो मेरे सिस्टम पर नहीं आएगा, वो डिफरेंस क्रिएट कर देगा। तो मैं ये चाहता हूँ जो उनको प्रॉब्लम दिखाई दे रही थी सेम मेरे सिस्टम पे भी वही प्रॉब्लम दिखाई दे। तो मैं यह कहूँगा अडॉप्ट द फाइल गामा, जो फाइल की गामा है वही को उसी को यूज़ करे, सिस्टम की या फिर दूसरी कोई गामा यूज़ ना करे। ओके, ठीक है, ये बेसिकली कुछ सिक्योरिटी करप्टेड करप्शंस दिखा रहा है फाइल में, कुछ स्क्रिप्ट्स होगी या कुछ एडिशनल चीज़ें होगी जो कि फ़ाइल को करप्ट कर सकती है, कुछ इस टाइप के एलिमेंट्स हो गए, तो ये यहाँ पर हमें दिखा रहा है। मैक्स 2020, 2020 और 2021 में ये ऑप्शंस है कि आप इसे करेक्ट कर सकते हैं या फिर इनको छोड़ सकते हैं करप्शन को, जैसा है वैसा फाइल में पड़ा रहे। मैं इन्हें क्लीन कर देता हूँ। ओके, और ये कह रहा है कि ठीक है, अब आपको इसे क्लीन रखने के लिए सेव एज करना पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ ये बता रहा है कि एक्सटर्नल फाइल्स जो कि टेक्सचर्स इन्होंने लगाए थे, इन्होंने मुझे नहीं भेजे हैं, वो सारे क्या है, मिसिंग, कोई दिक्कत नहीं, चलने देते हैं। ओके, आइसोलेटेड है फाइल अभी, तो यहाँ से आप आइसोलेशन से बाहर आ सकते हैं। ठीक है, अभी शेडिंग जो है मैं स्टैंडर्ड शेडिंग ले लेता हूँ और फेसेस कर लेता हूँ ताकि मुझे सब कुछ नॉर्मल और तरीके से दिखाई दे। ओके, इसी सिचुएशन में, इसी कंडीशन में अभी रेंडर क्या आ रहा है हम वो देख लेते हैं। रेंडर सेटिंग में जाकर हम सिर्फ और सिर्फ साइज़, छोटी ही साइज़ है, चलो हम साइज़ भी चेंज नहीं करेंगे, हम डायरेक्टली इसे सिर्फ और सिर्फ रेंडर करके देखते हैं कि प्रॉब्लम क्या आ रही है। ठीक है, आ, सीन में कोई मटेरियल है नहीं, इस वजह से पूरा इसी तरीके से आ रहा है। और फाइल में इतना कोई Over Exposure मुझे दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन जैसा कि हमें इनपुट मिला है कि लाइट सीन में कोई भी नहीं है तो ब्लैक दिखना चाहिए। ऑब्वियसली मेरा ये कहना है कि अगर सीन में कोई लाइट नहीं है तो ये इतना एक्सपोज होता हुआ नहीं दिखना चाहिए, ब्राइट नहीं दिखना चाहिए। लाइट नहीं है तो बिल्कुल डार्क आए। ठीक है, और यहाँ अगर हमने ये वीरे मटेरियल लाइट लगा रखा है तो सिर्फ और सिर्फ उसका इम्पैक्ट आना चाहिए था। तो मटेरियल एडिटर में जाते हैं और पिक करके देखते हैं, बिल्कुल यही वीरे मटेरियल लगा रखा है और आउटर एरिया में भी एक लगा रखा है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। लाइट्स ये होती है वे लाइट लिसनर, यहाँ पर हम क्लिक करके चेक कर सकते हैं कि लाइट लगी है या नहीं। तो माइट बी ये जो वीरे सन है इनसे गलती से लग गया और ये इन्हें ढूंढ नहीं पाए कि कहाँ लगा हुआ है। फिर से हम रेंडर करके देखते हैं। सीन अब ब्लैक आना चाहिए क्योंकि कोई भी लाइट नहीं है सीन में तो। ठीक है, अब सीन में कोई भी लाइट नहीं है, फिर भी सीन इतना ब्राइट आ रहा है क्योंकि सन को तो हमने बंद कर दिया। तो एक रीज़न हो सकता है कि हमने क्या कर रखा है, कैमरा, कैमरे में कुछ कर रखा है। ठीक है, यहाँ इन्होंने सबसे बड़ी चीज़ तो ये कर रखी है कि कैमरा स्टैंडर्ड लगा रखा है, फिजिकल नहीं लगा रखा। होता ये है कि अगर आप स्टैंडर्ड कैमरा लगाते हैं तो इसमें आपको एक्सपोजर कंट्रोल्स नहीं मिलते हैं। ठीक है, जैसा कि फिजिकल कैमरे में आपको एक्सपोजर कंट्रोल मिलते हैं। तो हो ये रहा है कि जो आपने ये वीरे लाइट मटेरियल लगाया है यही इतनी ज़्यादा इंटेंसिटी क्रिएट कर रहा है कि आपका सीन पूरा ब्राइट हो गया। एक बार मैं इन मटेरियल्स को स्टैंडर्ड कर देता हूँ, मतलब नॉर्मल सेटिंग्स कर देता हूँ, वन एंड वन। अब रेंडर करके हम देखें इसे, रेंडर, ओके, अब हमारा सीन डार्क हो गया। सीन में अब जो लाइट है वो किससे आ रही है, सिर्फ और सिर्फ इन लाइट मटेरियल की वजह से।
तो मतलब सीन में किसी भी तरीके की कोई परेशानी नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, सीन बढ़िया है, सही है, कोई Over Exposure नहीं हो रहा है। नॉर्मल वीरे मटेरियल लगाया था, सनलाइट आपके सीन में एक पड़ी थी। और दूसरी प्रॉब्लम क्या थी कि आपके जो वीरे लाइट मटेरियल है वो आपने इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा दे रखी थी। अगर हमने हर तरीके का लाइट सोर्स बंद कर दिया है तो सीन आपका ब्लैक हो चुका, एकदम परफेक्ट। अब हो क्या रहा है, आपके विंडो जो आपने विंडो एरिया बनाया था वहाँ से कुछ लाइट अंदर आ रही है। वो क्यों आ रही है? क्योंकि ऑब्वियसली आपने इन्वायरमेंट पर कुछ ना कुछ स्काई या कलर दे रखा होगा। कलर हमारा वाइट है, अगर आप बैकग्राउंड जो कि कलर है वो भी अगर आप ब्लैक कर देंगे तो ये इफ़ेक्ट भी आई थिंक बंद हो जाएगा। तो मेरे हिसाब से एकदम ठीक है फाइल, एकदम ब्लैक हो चुकी, मतलब फाइल में किसी भी तरीके की कोई भी परेशानी नहीं है। परेशानी सिर्फ और सिर्फ ये है कि आपको सही जगह लाइट सोर्स लगाने हैं, सही जगह लाइटिंग करनी है और इफ़ेक्ट आपका अच्छा आ जाएगा। मटेरियल प्रॉपर करने हैं, सब ठीक होगा। अगर आपको लाइट लगानी है बाहर से आती हुई तो आप वीरे सन लगा सकते हैं। वीरे सन जब आप लगाएंगे तो ऑटोमेटिकली क्या लगेगा आपका, VrayPhysical स्काई। आपने एक सन लगाया, ओके, तो ये आपसे पूछा है ऑटोमेटिकली VrayPhysical स्काई लगाना है या नहीं। आपने सन लगा लिया, आप देखेंगे इन्वायरमेंट पर तो यहाँ ऑटोमेटिकली स्काई लग गया। इंटेंसिटी ऑटोमेटिकली आपको मिलना स्टार्ट हो जाएगी जो कि बाहर से आएगी, ठीक है। एक एम्बिएंट क्रिएट होना स्टार्ट हो जाएगा जो कि VrayPhysical स्काई का है। अब आपको करना क्या है, लाइटिंग करनी है, मटेरियल करने हैं और आपको आउटपुट अच्छा दिखने लगेगा। ओके, तो इस फाइल में कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अब हम दूसरी फाइल देखते हैं, ठीक है। ओके, ये कुछ इनकी प्रॉब्लम है, diffuse colour different slot screen colour, मतलब इनको प्रॉब्लम यही आ रही है डिफ्यूज़ पे जो कलर दे रहे हैं वो स्क्रीन पे नहीं दिखाई देता, डिफरेंट हो जाता है। दूसरा physical camera exposure missing, environment setting और डिफरेंस बिटवीन फिजिकल और Target Camera, ठीक है। तो फाइल ओपन करते हैं इनकी। अब जैसा कि मैंने अभी पहले भी बताया था, आ, फाइल में अनेबल है गामा और सिस्टम में अभी डिसेबल है, क्योंकि अभी जस्ट हमने फाइल जो यूज़ की थी उसमें डिसेबल था तो ऑटोमेटिकली डिसेबल्ड हो गई थी। तो फाइल में गामा अनेबल है, ठीक है, तो हम फाइल की गामा यूज़ करेंगे, ओके। और वीरे के वर्जन में भी कोई चेंजेस हैं तो हम ओके कर लेते हैं, ठीक है, कोई इशू नहीं। टेक्सचर इन्होंने भी नहीं भेजे हैं, ठीक है। मुझे जब भी फाइल भेजा करें आप टेक्सचर के साथ भेजा करें ताकि सही से आइडिया लग सके कि प्रॉब्लम क्या आ रही है। फाइल में गामा ऑन थी, ठीक है, तो मैं अपने सिस्टम की गामा भी ऑन कर देता हूँ। सबसे पहला काम कस्टम यूआई डिफ़ॉल्ट स्विचेस, नहीं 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 नहीं, कस्टम यूज़र इंटरफेस, क्या हो गया है, प्रेफरेंसेस, ठीक है। यहाँ हमारे पास गामा एलयूटी ऑन करनी है, ओके ये सब ऑन है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब अगर आपने गामा एलयूटीज़ वगैरह ऑन की है तो आप रेंडर किस में करके देखेंगे, अपने वीरे फ्रेम बफर में। इनकी भी सबसे पहले हम साइज़ देख लेते हैं कि क्या साइज़ लगा रखी है इन्होंने रेंडर सेटिंग में। 700 है, ठीक है, हम यूज़ कर सकते हैं। VrayPhysical कैमरा लगाया है इन्होंने, परफेक्ट। रेंडर करके देखते हैं क्या दिक्कत है इनको। ओके, ये रेंडर आ रहा है। अब इनकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि इन्होंने गामा वगैरह सब कुछ ऑन रखी है सीन में, एलयूटी सेटिंग्स भी ऑन रखी है, लेकिन रेंडर ये किस में कर रहे हैं, मैक्स की डिफ़ॉल्ट विंडो में। तो यहाँ हो सकता है आपको कुछ प्रॉब्लम्स दिखाई दें, वेरिएशंस आए, ठीक है। हालांकि मुझे तो नहीं दिख रहे, मैं सेटिंग्स में एक बार फ्रेम बफर ऑन कर रहा हूँ, ठीक है, ताकि जो हमने पढ़ा है, जो सीखा है वो सही से आए। कहाँ है फ्रेम बफर, ये रहा अनेबल। अब हम रेंडर करते हैं, ठीक है, रेंडर हो गया। अब जो रेंडर विंडो में हमें कलर दिखाई दे रहा है वो हमें मटेरियल स्लॉट पे नहीं दिखाई दे रहा, ये प्रॉब्लम थी। तो हम जाते हैं मटेरियल पर, पिक करते हैं हमारे मटेरियल को, सेलेक्ट करते हैं, ओके, ये हमने कलर लिया है और ये हमें यहाँ दिखाई दे रहा है। दो तीन चीज़ों की वजह से ये कलर्स में वेरिएशंस आ सकते हैं। सबसे पहला तो ये है कि एग्जैक्ट हमेशा सेम आपको नहीं दिखेगा। दूसरा, आपने यहाँ पर रिफ्लेक्शन ले रखा है, ठीक है। अगर मैं इस स्लॉट को डबल क्लिक करके ओपन करता हूँ तो देखिए यहाँ ये जो आपको व्यू पोर्ट पे दिखाई दे रहा है सेम आपको स्लॉट पे दिखाई दे रहा है। प्रॉब्लम आपकी किस में आ रही है, रेंडर विंडो में। तो रेंडर विंडो में इसलिए प्रॉब्लम है क्योंकि यहाँ आपने ले रखा है क्या, रिफ्लेक्शन मैप। हो ये रहा है कि अगर आपका इन्वायरमेंट मैप ब्लैक है तो वो इन्वायरमेंट का कलर आपके इस रेंडर के ऊपर आ रहा है, ठीक है। रेंडर, अब ये कलर टोन लगभग वैसी आनी चाहिए, नहीं आई तो हो सकता है आपने जो सन या लाइटिंग यूज़ कर रखी है उसकी वजह से प्रॉब्लम है, ठीक है। आपने डोम भी लगा रखा है, लाइट भी लगा रखी है, तो इनकी वजह से भी प्रॉब्लम हो जाती है क्योंकि जो आपकी शेडिंग और लाइटिंग है वो इन्हीं से इम्पैक्ट करती है, चेंजेस आती है जितना भी है, ठीक है। आपने इसे 0.1 किया और डोम लाइट आपने लगा रखी है, शिफ्ट जी, आप डोम लाइट को देख लीजिए, आपने उस पर एक वीरे SGRI map लगा रखा है।
एक्चुअली फ़ाइल में बहुत ज़्यादा कीड़ा हम कर देते हैं तो इस वजह से क्या परेशानियाँ हो जाती है। एस डी आर आई मैप यहाँ हम कॉपी करते हैं, ठीक है। अब हमें दिखेगी नहीं क्योंकि आपने हमें मैप भेजे नहीं, तो यहाँ से मैं इसे क्लियर करता हूँ, वाइट कलर पे आ जाता हूँ और अब चेक करता हूँ रेंडर क्या आ रहा है। Unhide all, yes, standard shading face, perspective, shift G हमने किया था मॉडल हाइड करने के लिए, ठीक है। अब रेंडर करके देखते हैं। ओके, तो क्लियर हो गया। हमारी प्रॉब्लम क्या थी? हमारी प्रॉब्लम थी कलर्स, जो आपने लाइटों में या फिर फिजिकल स्काई में दुनिया भर के ले लिए थे वो। सन को यहाँ से आपने कंट्रोल किया, लाइट को आपने यहाँ से थोड़ा सा कंट्रोल किया। इसे भी अगर आप बंद कर दें तो सिर्फ और सिर्फ इन्वायरमेंट लाइट जो वाइट कलर में अपने पास है उसे आप देख सकते हैं। दिख रहा है? मटेरियल स्लॉट आपका ये रहा, ठीक है। एफ थ्री, व्यू पोर्ट का कलर, मटेरियल का स्लॉट और रेंडर का शेड सब एक सा आ रहा है अब आपका। ये शेड चेंजेस क्यों हुए? आपकी सनलाइट की वजह से, आपके बेसिकली आपने जो वीरे S D R I map लगा रखा था उसकी वजह से। तो ये सारी चीज़ें बहुत इम्पैक्ट डालती है आपके कलर शेडिंग में चेंजेस लाने के लिए, ठीक है। तो मैं हमेशा कहता हूँ कि हमेशा ज़ीरो लेवल से काम स्टार्ट करो। पहले मटेरियल लगाने से अच्छा है कि आप लाइट्स और शेडिंग को क्रिएट करो। पहले सन लगाओ, फिजिकल स्काई लगाओ, मटेरियल्स बाद में लगाओ, एक कोई पर्टिकुलर कलर लगाकर उसमें देखो कि शेडिंग ठीक आ रहा है, ओके। देन आप डिफ्यूज़ पे जाकर दूसरे बिटमैप या टेक्सचर्स जो आपको लगाने हैं वो आप उसके ऊपर लगाओ। तो क्या होगा कि आपके हमेशा जो टेक्सचर यूज़ किया है वही टेक्सचर दिखाई देगा और वैसा ही कलर आपको आउटपुट में भी विजिबल होगा, अदरवाइज़ वो चेंजेस होते जाएंगे। अब ये बर्ननेस क्यों हो रही है? क्योंकि हमने इन्वायरमेंट लाइट को ज़्यादा कर रखा है। तो ये चीज़ें आपको समझनी पड़ेगी कि किस वजह से क्या चीज़ हो रही है। आपने इन्वायरमेंट लाइट को नॉर्मल किया, नॉर्मल लाइट आने लगी, ये स्लॉट भी ठीक है, रेंडर भी ठीक है, व्यू पोर्ट भी ठीक है, हर जगह आपको एक सी इमेज और एक, एक सा टेक्सचर दिखेगा, ठीक है। अब बात आती है आपके दूसरे सवाल की, फिजिकल कैमरे मतलब Target Camera और फिजिकल कैमरे में फ़र्क। तो फाइल को हम रीसेट कर देते हैं, ओके।
टॉप व्यू हम बनाते हैं एक standard camera, target camera, okay, और दूसरा हम ले लेते हैं VrayPhysical कैमरा, ओके। दोनों में जो सबसे बड़ा मेजर डिफरेंस आएगा आपको वो आएगा एक्सपोजर्स कंट्रोल का। जो स्टैंडर्ड कैमरा है उसमें अगर आप देखोगे तो आपको लेंसेज के और इन्वायरमेंट रेंज के और क्लिपिंग के, डेप्थ ऑफ फील्ड के, ये सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। लेकिन एक्सपोजर कंट्रोल जो कि आपके एफ नंबर होते हैं जिसे हम कैमरे का आपर्चर कहते हैं, ठीक है, और आई एस ओज होती है, शटर स्पीड्स होती है जो कि आपके एनिमेशंस वगैरह में काम आती हैं, वो सब आपको यहाँ पर नहीं मिलती है। और अगर आप अपने फिजिकल कैमरे को देखते हैं तो यहाँ पर देखिए आपको अपर्चर्स मिलने लग जाएंगे, आपके एफ नंबर मिल गए, आपको आई एस ओज मिल गई, आपको अपनी शटर स्पीड्स मिल गई, motion blur, depth of field यहाँ मिल जाता है आपको, विग्नेटिंग इफेक्ट इसमें अलग से मिलता है, ठीक है, टिल्ट वगैरह तो आपको मिल जाता है। Bokeh effect, physical effect, physical camera में आपको एक बोके इफेक्ट बहुत अच्छा सा मिलता है। बोके इफेक्ट क्या होता है, बेसिकली आप जब कैमरे में यहाँ आपको डेप्थ ऑफ फील्ड तो मिलती है, अनेबल जो आप यहाँ कर सकते हैं डेप्थ ऑफ फील्ड, ठीक है। डेप्थ ऑफ फील्ड क्या होती है, डिस्टेंस जहाँ ब्लरनेस आती है, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ गूगल पर ही डेप्थ ऑफ फील्ड। नॉर्मली क्या होता है, जब आप डेप्थ ऑफ फील्ड यूज़ करते हैं तो आपको इफ़ेक्ट्स इस टाइप से दिखने लग जाता है, मतलब जो आपका टारगेट ऑब्जेक्ट है वो आपको क्लियर दिखाई देता है, बाकी आपको हल्का हल्का ब्लर दिखाई देता है, जो चारों तरफ ब्लर दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये होता है बेसिकली डेप्थ ऑफ फील्ड, मतलब अभी आपका एक लेंस क्लियर है, बाकी आपका ब्लर हो रहा है। अब इस ब्लर में भी हमारे पास क्या होता है, बोके इफेक्ट होता है। डेप्थ ऑफ फील्ड ऑन करने से ये कहाँ गई, ये डेप्थ ऑफ फील्ड अगर आप ऑन करते हैं तो इस टाइप का इफेक्ट बन जाएगा, लेकिन इस डेप्थ ऑफ फील्ड में आपको बोके इफेक्ट चाहिए, जैसे कि ये आपको दिख रहा है, इसमें ये क्या हो रहा है, ये गोले बन रहे हैं जो हाईलाइटेड हैं, ये आपका होता है bokeh effect, depth of field bokeh effect, ठीक है। तो ये राउंड शेप्स आपको क्रिएट होना स्टार्ट हो जाएगी। ये देखिए, ये जो पीछे आपको गोल गोल, ये बोके इफेक्ट होता है। इससे क्या है, धुंधलापन आपको थोड़ा सा इम्प्रेसिव लगने लगता है, और जहाँ जहाँ आपका लाइट सोर्सेज हैं वो आपको शार्प दिखाई देने लगता है। जैसे यहाँ पे इतनी लाइटें थी तो ये सारी लाइट्स इस तरीके से बोके इफेक्ट में एम्बोज होकर हमें दिखाई देने लग गई, ठीक है। और जबकि अगर आप बोके इफेक्ट यूज़ नहीं करते तो कैसे होती है, सिर्फ और सिर्फ कम्प्लीटली ब्लर, जैसे पहले इमेज में आपने देखा था, एकदम फेडेड विदाउट बोके इफेक्ट। ये, ये पूरा ब्लर है, ठीक है, तो ये दोनों फ़र्क आपको फिजिकल कैमरे में मिल जाते हैं। तो फिजिकल कैमरा आप यहाँ से जब डेप्थ ऑफ फील्ड यूज़ करते हैं तो यहाँ आपको बोके इफेक्ट मिल जाता है, इसे भी हम यूज़ कर सकते हैं। तो ये चीज़ें होती है जो फिजिकल कैमरा और नॉर्मल कैमरे को एक दूसरे से अलग करती है। ठीक है, ओके, अब नेक्स्ट फाइल देखेंगे हम, इस फाइल की प्रॉब्लम सॉल्व। ओके, अब नेक्स्ट फाइल में हमारी प्रॉब्लम है glass reflection problem in railing. ये इनकी फ़ाइल है, ओपन कर लेते हैं, डॉन सेव। सेम जो भी ऑप्शंस आते हैं हमें ध्यान रखने हैं, अब सारे ऑप्शंस हम बार बार नहीं देखेंगे। कैमरा व्यू, ओके, और इन्होंने एक रेंडर इमेज भी भेजी है। ठीक है, ये इनके साथ एक प्रॉब्लम है कि जैसे आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, ठीक है, कि विंडो हमारे पास पीछे है और यहाँ रेलिंग में जब ये रिफ्लेक्शन आ रहा है, इसका इतना ज़्यादा रिफ्लेक्शन आ रहा है, तो वो अपनी जगह से डिसलोकेट हो गया, मतलब अपनी जगह से हिल डुल गया। दो तीन वजह से ये रीजंस होता है, या तो आपने मॉडल किया हो किसमें कहते हैं आ, किसी और थ्री डी सॉफ्टवेयर में, या फिर आपने आई ओ आर जो इसका इंडेक्स ऑफ रिफ्लेक्शन है वो ठीक नहीं किया हो। एक बार हम भी रेंडर करके देख लेते हैं क्या ऐसा ही रेंडर हमारे पास भी आ रहा है या नहीं। ठीक है, ये बहुत कॉमन प्रॉब्लम्स है जो लगभग लगभग सबको आती है, और मेरे हिसाब से इस टाइप की प्रॉब्लम्स जब आपकी सॉल्व हो जाती है तो मेरे हिसाब से काफ़ी कुछ है जो आप सीख जाते हैं। और फिर भी कई बंदे हैं कहते हैं कि सर सीखने को कुछ नहीं मिला। ओके, तो यहाँ तो हमें बिल्कुल ये ब्लैक ही दिखाई दे रहा है। ठीक है, ये इश्यूज़ हो जाते हैं वीरे के वर्जन्स की वजह से। वीरे वर्जन आपके पास कोई और होगा और मैंने कोई और यूज़ किया है, लेकिन मैं प्रॉब्लम समझ चुका हूँ और उस प्रॉब्लम को सॉल्व हम कर लेते हैं। आपको फॉग कलर नहीं देना है, सबसे पहली चीज़। ये जो फेडनेस आती है ये फॉग कलर से क्रिएट हो जाती है। आपको अगर ट्रांसपेरेंट बनाना है तो ब्लैक कलर में लेना है, इसे किसी तरीके का कलर नहीं देना है। आपको इसे ट्रांसपेरेंट रखना है तो आप ट्रांसपेरेंसी इसकी फुल रखिए, ठीक है। और रिफ्लेक्शन ऑब्वियसली थोड़ा बहुत ग्लासेस में आता है तो हम इसे ऑन ही रखेंगे, लेकिन हम रखते हैं इसे फ्रिजनल। ग्लॉसीनेस वन है एकदम शार्प, ग्लॉसीनेस वन है एकदम शार्प, किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं। और इस मटेरियल को वापस से हम रेंडर करके देख लेते हैं क्या आ रहा है, ठीक है।
अब हमें क्लियर दिखाई देने लगा है, लेकिन अब वो प्रॉब्लम भी दिखने लगी है जो उन्हें दिखाई दे रही थी। ये जो क्लियरनेस है इसे हटाने के लिए हम हल्का सा क्या यूज़ करते हैं, फॉग। ठीक है, ये जो क्लियरनेस है इसे हटाने के लिए हम हल्का सा फॉग यूज़ करते हैं, पर ये फॉग इस पर सही काम नहीं कर रहा। तो मुझे हंड्रेड परसेंट ऐसा ही लग रहा है कि मॉडल ये जो किया है किसी और सॉफ्टवेयर में किया है। मैं यही से हल्का सा इसे कम कर लेता हूँ। ठीक है, हल्का सा रिफ्रैक्शन मैंने कम किया है तो ट्रांसपेरेंसी हल्की सी कम हो जाएगी। ठीक है, अब रिफ्लेक्शन इसमें आ रहा है, बहुत शार्प आ रहा है, ऑब्जेक्ट बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहा है। ये जो रिफ्लेक्शन है किस वजह से आ रहा है, मैं एक बार अपने रिफ्लेक्शन को ब्लैक करके चेक करना चाहूँगा। ठीक है, तो पहली चीज़ हमें क्लियर हो गई कि ये जो विंडो यहाँ बन रही है ये मेरे इस रिफ्लेक्शन की वजह से नहीं है, किसकी वजह से है, हमारे रिफ्रैक्शन की ही वजह से है। अब इस रिफ्रैक्शन को हम चेक करते हैं कि आई ओ आर क्या होना चाहिए जिससे ये प्रॉपर सेट हो। इसके लिए मैं क्या करता हूँ, मेरा जो मटेरियल स्लॉट है इसको मैं डबल क्लिक कर लेता हूँ। पहले मैं इस रेंडर विंडो को नहीं देख रहा, मैं इस आ, मेरे स्लॉट को ही चेक करना चाहूँगा। अभी इसमें जो चेकर्स हैं वो कितने बाहर डिसलोकेट होते हुए, डिस्प्लेस होते हुए दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, मैं रिफ्रैक्शन में आई ओ आर को चेक करता हूँ, वन, ओह बिगड़ गया, वन पॉइंट वन, बहुत बड़ा हो गया, वन पॉइंट सिक्स, मैं फिर भी छोटा था तो टू, मैं छोटा हुआ, टू पॉइंट फाइव, ओके। मुझे बेसिकली करना ये है, इस सर्किल के बाहर जो मेरे चेकर्स हैं उसको मेरे सर्किल के अंदर जो स्लॉट है उसके अंदर के चेकर से लगभग लगभग मैच कराना है, बस इतना मेरा काम है। वन पॉइंट एट, थ्री, ओके, थ्री हुआ है, लेकिन फिर भी मैं इसे चेंज करके देख सकता हूँ, बॉक्स करके देख सकता हूँ, राउंड, इस पे में ये मुझे फिर भी ठीक दिख रहा है। टू पॉइंट सिक्स, फोर, ठीक है, लगभग लगभग मुझे ठीक लग रहा है। लेकिन फिर भी आ, ये जो ग्रीन है, ये देखो ग्रीन अपनी जगह से डिसलोकेट है, ये ब्लू यहाँ ब्लू पर सही रिफ्लेक्ट नहीं कर पा रहा है, पर फिर भी मुझे 2.6 या 1.6 से तो बेटर ही लग रहा है। अब मैं इसे रेंडर करके देखता हूँ कहाँ गया। ओके, कहीं भी नहीं गया ये, ये जहाँ था वही का वही टिका हुआ है, ये अपनी जगह चेंज करी नहीं इसने किसी भी कंडीशन में। ठीक है, तो यहाँ मटेरियल स्लॉट टाइप्स हम देख सकते हैं कौन सा है, इसे हम स्टैंडर्ड फॉर्म लिख सकते हैं और फिर देखते हैं अभी भी आए या नहीं आए। नहीं आया।
ठीक है, मैं कोशिश, मतलब मुझे ऐसा लगता है कि ये मॉडल इसमें प्रॉपर नहीं है। मैं एक वापस से यहाँ पर रेलिंग बनाना चाहूँगा, फिर मैं इसे चेक करूँगा। ठीक है, तो मैं ले लेता हूँ line, okay, top view, line, click click, F3, click. Okay, line को हमने किया एक्सट्रूड, पर्सपेक्टिव, F3, snap से हमने ले लिया यहाँ पर, हाइट दी इसे, और ग्लास में हमने दिया थिकनेस। थिकनेस का मतलब शेल, कुछ ना कुछ मोटाई तो होगी, एकदम पतला तो हो नहीं सकता। ठीक है, थिकनेस हमें हर चीज़ में देनी ही होती है। अनहाइड ऑल, ठीक है, ये ग्लास यहाँ आ गया। इस पर हम 1.6 स्टैंडर्ड लेते हैं क्योंकि मोस्टली स्टैंडर्ड वैल्यू से काम सही आ जाते हैं। कैमरा व्यू, ठीक है, और अब इसे हम रेंडर करके देखते हैं। Shift Q render, okay, same problem नहीं हुआ सही। ठीक है, तो हमने इस IOR को 1.6 से ज़्यादा बढ़ाकर देख लिया था कि इससे सेट हो जाए, ठीक है, लेकिन नहीं हुआ। तो यहाँ हम इसे वापस से स्टैंडर्ड वन वैल्यू के साथ भी चेक कर सकते हैं, क्योंकि कई बार होता है कि जो मटेरियल स्लॉट में है, ये जो एरिया आपको दिखाई देता है ये ठीक आ जाता है, कई बार एंगल्स की वजह से भी प्रॉब्लम आती है। तो इसे हम वन करके देखते हैं, ठीक है, तो ये सही हो गया। ठीक है, तो IOR में हमें इसे वन कर दिया तो परफेक्ट है, लेकिन इतना परफेक्ट भी नहीं आता है इफ़ेक्ट, तो इसे हम थोड़ा सा चेंज करते हैं 1.1, बहुत ज़्यादा मूव हो रहा है। ठीक है, ये प्रॉब्लम्स देखो क्या है कि कई बार जो स्टैंडर्ड वैल्यू होती है 1.6 वो सही दिख जाती है, ये आपके फ़ाइल के यूनिट, फ़ाइल के सिस्टम यूनिट और इन सब चीज़ों से फ़र्क पड़ता है। अब देखिए मैंने 1.1 ही किया है, लेकिन ये कितनी ज़्यादा चेंज हो गई अपनी पोजीशन से। तो इसे मैं 1.01 कर लेता हूँ, आई थिंक बेटर रहेगी। हल्का सा चेंजेस मुझे यहाँ दिखाई देगा और वो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि देखिए चेंजेस तो होगा अपनी जगह से, हल्का सा चेंज तो होगा, तो ये मेरे को ठीक लग रहा है, परफेक्ट है इतना। और इसमें अब मुझे रिफ्लेक्शन ऑब्वियसली ऐड करना है ताकि सामने का कोई प्लांटेशन, ट्री या कोई और चीज़ें अगर हो तो वो इसमें रिफ्लेक्ट करें। ठीक है, तो वो चीज़ मेरे को इसमें रिफ्लेक्शन ऑन करनी है। अभी सामने कुछ भी नहीं है, मैं इसमें सामने कुछ लगा देता हूँ ताकि आपको इसमें रिफ्लेक्शन भी अच्छे से दिख जाए। ये जो मैक्स के स्टैंडर्ड फॉलीज होते हैं वही लगा रहा हूँ मैं, ठीक है।
ठीक है, आ ही जाएंगे कहीं ना कहीं से। तो कैमरा व्यू, रेंडर अगेन, ठीक है, इतना विजिबल नहीं हुआ। तो यहाँ से मैं फ्रिजनल को ऑफ करके देख सकता हूँ। ठीक है, फ्रिजनल ऑफ करने के बाद यहाँ पे मुझे काफ़ी रिफ्लेक्शंस दिखाई दे रहे हैं, प्रीपास में ही मुझे दिखाई दे रहे हैं, और इन्होंने प्रीपास बहुत ज़्यादा कर रखे हैं। मैं लो कर देता हूँ ताकि हम जो टेस्टिंग कर रहे हैं इनकी फ़ाइल के साथ जो हम जंग लड़ रहे हैं वो थोड़ा सा फास्ट हो जाए। लो कर लेता हूँ मैं इसे, और लाइट कैश भी इन्होंने 1000 दे रखा है, सिर्फ 10 दे देता हूँ, ठीक है, ताकि जल्दी से हमारे पास रिजल्ट आ जाए। ओके, तो ये हमारे पास देखिए ट्री का कितना शार्प रिफ्लेक्शन और इन्वायरमेंट का बहुत ज़्यादा शार्प रिफ्लेक्शन आ गया। तो यहाँ हम रिफ्लेक्शन को थोड़ा कंपैरेटिवली कम कर लेते हैं और छोटा एरिया बनाकर फिर से रेंडर करके देख लेते हैं। ये जो ग्रे कलर आया है वो हमारे इन्वायरमेंट का कलर आया है, ठीक है, क्योंकि आप देखो यहाँ पीछे आपको इन्वायरमेंट कलर ग्रे दिख रहा है, तो इसलिए ग्रे आया है। अगर आपका एक अच्छा सीन सेटअप होगा, एक अच्छा इन्वायरमेंट आपने यूज़ कर रखा होगा या VrayPhysical स्काई को यूज़ कर रखा होगा, तो इस तरीके का ग्रे नहीं आएगा। फिर रेलिंग जो है आपकी ग्लास की रेलिंग काफ़ी अच्छी आएगी। तो आपको सीन सेटअप अच्छा करना है, इन्वायरमेंट अच्छा लगाना है, ट्रांसपेरेंसी अगर आप दे रहे हैं तो ट्रांसपेरेंसी पर आपको बेसिकली आईओआर के साथ प्ले करना है, रिफ्लेक्शन आपको फ्रिजनल भी रखना है, और अगर आपको चाहिए कि आसपास का रिफ्लेक्शन आए, इन्वायरमेंट का रिफ्लेक्शन आए, तो फ्रिजनल हटाकर आप कलर के साथ प्ले कर सकते हैं। तो ये रिज़ल्ट हमारे पास लगभग लगभग कुछ इस तरीके से आएगा। बाकी अच्छा आउटपुट इसी टेक्निक से आएगा, सीन आपका तरीके से डिज़ाइन होना चाहिए। ओके, तो ठीक है, आज के लिए ये तीन फाइलें बहुत हैं। आ, कल हम बाकी की कुछ और फाइलें जो हमारे पास आई हुई हैं उनकी प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। Thanks for watching, bye.